In this session we will discuss about the functions in C language. तो सबसे पहले समझते हैं कि फंक्शन की ज़रूरत क्या होती है, हम फंक्शन क्यों बनाते हैं। तो अभी तक हमने जो भी एग्जाम्पल डिस्कस किए थे उसमें मैंने आपको बताया था कि हम सारे प्रोग्राम जो हैं वो हम मेन फंक्शंस के अंदर बनाते हैं। लेट्स से ये है हमारा मेन फंक्शन, तो इसके अंदर सारी कोडिंग कर रहे थे। लेट्स से मेरे पास ये टेन लाइन्स का कोड है, तो मैं सारा का सारा कोड इस मेन फंक्शन के अंदर ही लिख रहा था। बट अब मेरे को कोड को अगर मैनेज करना है तो मुझे उसके अंदर नए नए फंक्शन इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे। फंक्शंस फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं स्कैन एफ, प्रिंट एफ, तो ये भी हमारे फंक्शन होते हैं, बट ये होते हैं हमारे स्पेशल लाइब्रेरी फंक्शन। अब हम यूजर डिफाइंड फंक्शन भी बना सकते हैं। लेट से ये है हमारा मेन फंक्शन, सपोज ये हमारा मेन फंक्शन है, और एक और फंक्शन अगर हमने यहाँ पर बना दिया तो ये है, सपोज आ, मैंने इस फंक्शन का नाम दे दिया लेट से पी। तो अब ये जो पी फंक्शन है, अब ये मेन फंक्शन इसको अपनी नीड के अकॉर्डिंग कॉल कर सकता है। तो जब इसको ज़रूरत पड़ेगी मेन फंक्शन को, ये कॉल कर लेगा इस फंक्शन को, तो इसका जो कोड है, इसके अंदर जो भी हमने कोडिंग यहाँ पर लिखी है वो हो जाएगी एग्जीक्यूट। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जो हमारा कोड है वो डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है। उसकी जो ये पी फंक्शन है लेट से, इसकी अपनी कुछ स्पेशलिटी होगी, यानी ये किसी के अंदर मास्टर होगा। तो सारा का सारा कोड एक ही फंक्शन के अंदर लिखने के अंदर हमारा कंट्रोल भी बेटर रहता है, जिससे हम उसे डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट में रख देते हैं। यानी मेरे मेन फंक्शन के अंदर ही हम सारा कोड नहीं रखते, बल्कि हम उसको अलग-अलग फंक्शंस में रख देते हैं। इसको इस तरीके से समझ लेते हैं कि अगर हमारे पास छोटा कोड हो, यानी कि जैसे हमारे पास सपोज हमारे पास दस पैसेंजर्स हैं, वो कहीं जा रहे हैं, तो हम उनको बस से ट्रेवल कर सकते हैं। बट अगर हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ द पैसेंजर्स हों तो हमें उसके लिए कोई और अरेंजमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि उनकी वैरायटी डिफरेंट होगी। किसी की प्रायोरिटी होगी कि उसको चीप ट्रैवल करना है, किसी की प्रायोरिटी होगी कि उसको सेफ्टी या फिर लग्जरी चीज़ें चाहिए, फॉर एग्जांपल उसको एसी चाहिए। तो ये चीज़ों के लिए उसको अलग-अलग तरीके के कोचेज डिवाइड करने पड़ेंगे। तो हम उसी तरीके से अपने कोड को भी डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा पी फंक्शन, ये हो गया हमारा मेन फंक्शन। कोई सा भी फंक्शन किसी को भी कॉल कर सकता है। जब हम किसी फंक्शन को कॉल करते हैं तो लेट से हम उसको आर्ग्यूमेंट भी पास कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये जो पहला फंक्शन है, ये सपोज इसको दे रहा है आर्ग्यूमेंट सपोज टेन और ट्वेंटी, लेट से ये हमारा प्रोग्राम है। सपोज ये मेन फंक्शन इस p फंक्शन को दे रहा है ten and twenty values, and p function is accepting those values in the variable like a and b, and after that वो उन दोनों का सम कर देता है, और ये सम हो सकता है वो वापस कर दे रिटर्न इसी फंक्शन को। ठीक है, तो ये होता है पैरामीटर पास करना और आर जो वैल्यू है उसको रिटर्न करना। तो पैरामीटर पास किस तरीके से करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, फंक्शन डिक्लेयर किस तरीके से करते हैं वो सारी चीज़ें बताऊंगा, और फंक्शन कॉल किस तरीके से करते हैं ये भी मैं आपको एग्जाम्पल में बताऊंगा। तो अभी हम जो एग्जाम्पल लेने वाले हैं उसमें मैं बात करूंगा आपसे कि हमारे पास एक मेन फंक्शन होगा और एक दूसरा फंक्शन होगा, वो फंक्शन जो मेन फंक्शन उसको पास करेगा दो वैल्यू, उनको सम करके वापस रिजल्ट वापस कर देगा मेन फंक्शन को। तो चलिए इस एग्जाम्पल को समझते हैं। मैं इसको कर देता हूँ रफ और अब अपने कोडिंग की तरफ स्टार्ट कर देता हूँ। तो कोडिंग के लिए मैं सबसे पहले लिखता हूँ, सबसे पहले मैं हेडर फाइल ऐड करता हूँ, include studio dot H include conio dot H. उसके बाद मैं क्या करूँगा, मेन फंक्शन डिफाइन करूँगा, वॉइड मेन, और उसके बाद मैं इस मेन के अंदर देखिए मुझे करना क्या है, मुझे करना है कि दो वेरिएबल लेने हैं, लेट से ए कॉमा बी, और एक और वेरिएबल लेते हैं जिसके अंदर सम आएगा सी, और फिर मैं यूज़र को मैसेज देता हूँ कि enter two numbers, let say enter two numbers, right. उसके बाद यूज़र नंबर डालेगा तो मैं उसको स्कैन करवा लेता हूँ, scan F percentage D comma M percent A comma M percent B, ये दो नंबर मेरे इनपुट हो गए। अब वो खुद सम करने की बजाय ये मेन फंक्शन जो है इन दो नंबरों का जो ए और बी में यूजर ने डाला उनका सम करने की बजाय एक फंक्शन को कॉल करता है। लेट से उस फंक्शन का नाम हम रखेंगे सम, और उसको दो वैल्यू पास ऑन कर देता है ए कॉमा बी। तो ये इसने वैल्यू पास कर दी। तो जब हम फंक्शन को कॉल करते हैं तो जब अगर हमने वैल्यू पास करी है तो उन वैल्यूज़ को आ, ये जो फंक्शन है जो हम डिक्लेयर करेंगे, लेट से फंक्शन का नाम है सम, तो इस फंक्शन में दो आर्ग्यूमेंट भी मुझे लेने पड़ेंगे क्योंकि हमने यहाँ से दो वैल्यू पास करी हैं तो वो हमें यहाँ पर आर्ग्यूमेंट लेने पड़ेंगे। किस तरीके से लेते हैं, अब देखिए क्वेश्चन रह, ये रहता है कि क्या ये जो वेरिएबल हमने पास करे थे ए और बी, तो यहाँ पर भी हमें वेरिएबल का नाम सेम रखना होता है या फिर डिफरेंट हम रख सकते हैं। तो इसका आंसर ये है कि आप इनका नाम डिफरेंट भी रख सकते हो, सेम भी रख सकते हो, इंट एन वन और इंट एन टू, आपको दोनों का टाइप भी बताना होता है। तो ये फंक्शन जो है दो वैल्यू ले रहा है और इसके बाद ये फंक्शन इन दोनों वैल्यू को सपोज सम कर देता है किसी तीसरे वेरिएबल के अंदर। तो किस तरीके से करेगा, k is equal to N one plus N two, इस तरीके से इसने दोनों का सम कर दिया और k वैल्यू में वो आ गया। अब ये फंक्शन तो हो गया फंक्शन की डिक्लेरेशन, लेकिन ये फंक्शन अगर कोई वैल्यू रिटर्न करता है तो हमें उसका रिटर्न टाइप यहाँ पर बताना होता है। तो रिटर्न किस तरीके से करता है, हम लिख देते हैं रिटर्न के, ये मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। तो यहाँ पर मेरा रिटर्न टाइप मुझे बताना पड़ेगा, फॉर एग्जाम्पल इंट। तो ये फंक्शन मेरा इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है, इसलिए मुझे यहाँ पर देना पड़ा टाइप इंट। अब देखिए जब हमने फंक्शन कॉल किया था तो हमने दो वैल्यू भेजी थी ए कॉमा बी, वो आ गई थी इन दोनों वेरिएबल के अंदर, हमने उनका सम किया और उस फंक्शन ने सम करने के बाद वापस उसको रिटर्न कर दिया इस फंक्शन को। तो जिस फंक्शन से हमें कॉल करा जाता है उसी को हम वैल्यू रिटर्न करते हैं। तो देखिए ये भी अपने पास एक वेरिएबल ले लेगा जिसमें वो रिसीव करेगा रिटर्न करी हुई वैल्यू। तो इस सम फंक्शन ने जो वैल्यू रिटर्न करी थी फॉर एग्जांपल के, वो चली गई इस सी वेरिएबल के अंदर। सी फंक्शन अगर उस वैल्यू को यूज करना चाहता है तो कर सकता है। कैसे, उसने यहाँ पर मैसेज दे दिया The sum is percentage D comma उस वेरिएबल का नाम उसने दे दिया। तो ये प्रिंट कराना कोई नेसेसरी नहीं है, ये हमने एक एग्जाम्पल के लिए बता दिया क्योंकि वो फंक्शन ने वैल्यू जब रिटर्न करी है तो हम उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो ये था एग्जाम्पल जिसमें हमने देखिए ये जो सम का कोड था, ये वाला कोड, ये मैंने अलग से एक फंक्शन बना के रख दिया। तो फायदा ये हुआ कि अगर सम में कोई प्रॉब्लम होती है तो हम इस फंक्शन पे जाएंगे। और सपोज इसको एक एग्जांपल से नहीं समझते, अगर मुझे मल्टीपल ऑपरेशन करने हैं, फॉर एग्जांपल मुझे प्लस करना है, माइनस करना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, मुझे मल्टीपल फंक्शंस करने हैं, तो मैं अलग-अलग फंक्शन बना सकता हूँ, ना कि मैं उनके सबके लिए सेम कोड का ही यूज करूँ। तो एक ही जगह लिखने के बजाय मैं उस कोड को डिस्ट्रीब्यूटेड लिख सकता हूँ। तो ये था एग्जाम्पल जिसमें हमने फंक्शन बनाया। अब इसको समझने के लिए ये जो एग्जाम्पल है ये है आपका कॉल बाय वैल्यू, यानी जब आपने फंक्शन को कॉल किया है तो वो आपने उसको वैल्यू पास ऑन करी है। तो ये एग्जाम्पल था जिसमें हमने बात की कॉल बाय वैल्यू की और फंक्शन डिक्लेयर कैसे होता है, फंक्शन कॉल कैसे होता है। तो डिक्लेयर किस तरीके से होता है, ये मैंने फंक्शन डिफाइन करा हुआ है और ये मैंने फंक्शन कॉल करा हुआ है। तो फंक्शन को आप, हो सकता है जरूरी नहीं है कि आपको उसको पैरामीटर भेजने ही हो, आप फंक्शन को parameter based on your requirement आप भेज सकते हो या फिर आप ना भी भेजो तो भी चलेगा। तो चार सिनेरियो बनते हैं जब आप फंक्शन को कॉल करते हो। वो सिनेरियो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। वो सिनेरियो आपके होते हैं सबसे पहले कि अगर आप फंक्शन को कॉल करते हो तो आप कोई आर्ग्यूमेंट, नो आर्ग्यूमेंट पास, और ना वो फंक्शन आपका कोई वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। दूसरा सिनेरियो बनता है कि आप आर्ग्यूमेंट भेज देते हो, आर्ग्यूमेंट पास, बट फंक्शन कुछ भी वैल्यू रिटर्न नहीं करता। एक ये सिनेरियो बन जाता है। दूसरा सिनेरियो बन जाता है कि आप कोई आर्ग्यूमेंट तो पास नहीं करते बट फंक्शन आपका रिटर्न करता है, ठीक है। No argument pass, function return, है ना। फंक्शन यानी ऐसा जरूरी नहीं है कि फंक्शन तभी रिटर्न करेगा जब आप उसको वैल्यू दे रहे हो, फंक्शन तब भी रिटर्न कर सकता है वैल्यू जब आप उसको कोई आर्ग्यूमेंट ना दे रहे हो। और लास्ट सिनेरियो बनता है कि आप आर्ग्यूमेंट भी पास कर रहे हो, आर्ग्यूमेंट पास भी कर रहे हो आप, और वो फंक्शन आपको रिटर्न भी कर रहा है, ठीक है। तो ये चार सिनेरियो टोटल बनते हैं। आप कोई आर्ग्यूमेंट भी नहीं भेज रहे, फंक्शन भी कोई रिटर्न नहीं कर रहा। आप आर्ग्यूमेंट भेज रहे हो बट फंक्शन कोई रिटर्न नहीं कर रहा। आप आर्ग्यूमेंट नहीं भेज रहे बट फंक्शन रिटर्न कर रहा है। आप भी आर्ग्यूमेंट भेज रहे हो और फंक्शन भी वैल्यू रिटर्न कर रहा है। तो ये टोटल चार सिनेरियो बनते हैं। You can try out your own. इस एग्जाम्पल के अंदर जो मैंने लास्ट वाला सिनेरियो लिया है, यानी हम फंक्शन को आर्ग्यूमेंट पास भी कर रहे हैं और फंक्शन वापस हमें रिटर्न भी कर रहा है, तो ये सिनेरियो हमारा चौथा सिनेरियो है। तो इसके अंदर मैंने आपको बताया फंक्शन डिक्लेरेशन, फंक्शन की कॉलिंग, फंक्शन के अंदर अगर आपको पैरामीटर पास करना हो तो किस तरीके से करेंगे, और फंक्शन अगर वैल्यू रिटर्न करता है तो वो किस तरीके से करेगा। तो ये, और फिर हमें उस फंक्शन का रिटर्न टाइप बताना होता है। अगर आपका फंक्शन कोई वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा तो इंट की जगह पर हम दे देंगे वॉइड। वॉइड मींस आपका फंक्शन कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा। इसको आप इस एग्जाम्पल से कि जो आपका मेन फंक्शन है वो इस एग्जाम्पल के अंदर कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है। तो ये था एग्जाम्पल जिसमें मैंने आपसे बात की फंक्शन बनाते किस तरीके से हैं और फंक्शन को कॉल किस तरीके से करते हैं। एक और इसके अंदर एग्जाम्पल होता है जिसमें आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज फंक्शन प्रोटोटाइपिंग। तो प्रोटोटाइपिंग का मतलब है कि जब आप फंक्शन को यूज करने वाले हो, किसी फंक्शन को डिफाइन करने वाले हो, जैसे हमने यहाँ पर देखो फंक्शन कॉल हुआ तो मेन फंक्शन को नहीं पता होगा कि इस नाम का कोई फंक्शन आगे आने भी वाला है या फिर नहीं आने वाला, क्योंकि पहले उसको नहीं मिला था। तो इसीलिए जो फंक्शन हम डिफाइन करेंगे, ये जो फंक्शन है उसको हम पहले ही यहाँ पर डिक्लेयर कर देते हैं। तो किस तरीके से करते हैं, पहले फंक्शन का रिटर्न टाइप, फिर फंक्शन का नाम, फिर वो अगर पैरामीटर लेगा तो सिर्फ उनका हमें यहाँ पर टाइप डिफाइन करना होता है। तो ये हमने बता दिया उसको पहले ही अपने प्रोग्राम को कि हमारे पास एक फंक्शन आगे चल के आने वाला है जिसका रिटर्न टाइप होगा इंटीजर, फंक्शन का नाम है सम, और वो दो आर्ग्यूमेंट लेगा इंटीजर टाइप के। तो ये इस चीज को हम बोलते हैं फंक्शन प्रोटोटाइप। तो फंक्शन प्रोटोटाइप हमें डिफाइन करना जरूरी होता है क्योंकि उसी से हमें पता चलता है कि हमारा फंक्शन इस नाम का और इस रिटर्न टाइप का, इस पैरामीटर का आगे चल के आने वाला है, जिससे यहाँ पर जब हम कॉल कर रहे होंगे तो उसको कोई एरर नहीं देगा। तो चलिए इस एग्जाम्पल को रन कर लेते हैं और फिर आगे देखते हैं। तो मैं इसको करता हूँ कंपाइल एंड रन। अगर सब कुछ ठीक होगा तो ये मेरे से दो नंबर पूछेगा, मैंने डाला सपोज टेन और दूसरा नंबर डाल दिया। ओके, इसने मेरे से, हमने यहाँ पे देखो स्कैन एफ में परसेंटेज डी एक ही बार लगाया था, इसलिए उसने मेरे से एक ही नंबर पूछा। अब हम इसको ठीक कर लेते हैं और हम रन करते हैं, कंपाइल एंड रन। मेरे से पूछा एंटर टू नंबर टेन और ट्वेंटी। अब वो मेरे को दे दिया उसने द सम इज थर्टी, राइट। तो ये जो मेरा मैसेज था द सम इज थर्टी, ये कहाँ से आया? देखो कैलकुलेशन कहाँ पर हुई है, यानी इस मेन फंक्शन के अंदर कैलकुलेशन नहीं हुई, ये कैलकुलेशन दूसरे फंक्शन के अंदर हुई है। तो मेरा फोकस क्या रहेगा, अगर मेरी कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक होती है तो मैं सम को ठीक करूंगा, और अगर कहीं इनपुट लेने में, प्रिंट प्रिंट करने में वहां पे प्रॉब्लम होती है तो मैं मेन को प्रिंट करूंगा। तो ये फंक्शन हम अलग-अलग बना के रख सकते हैं। लेट से मैं कैलकुलेटर का कोड लिख रहा हूँ, तो उसके अंदर अगर मुझे प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई सारे ऑपरेशन करने हैं तो मैं सारे के सारे ऑपरेशन मेन फंक्शन के अंदर लिखने की बजाय मैं क्या करूंगा, उनको अलग-अलग फंक्शन में डिवाइड करके लिख दूंगा, और फिर जिस फंक्शन को कॉल करने की जरूरत पड़ेगी मैं उसको कॉल कर लूंगा। इस एग्जाम्पल के अंदर कंपलसरी नहीं है कि आप किसी फंक्शन को एक बार ही कॉल कर सकते हो, आप उस, उस फंक्शन को मल्टीपल टाइम्स भी कॉल कर सकते हो। यानी इस फंक्शन को मुझे दोबारा यहाँ पे जरूरत पड़ेगी इसके बाद भी कॉल करने की, तो मैं यहाँ पर भी कॉल कर सकता हूँ। यानी आप किसी भी फंक्शन को मल्टीपल टाइम्स कॉल कर सकते हो। तो इसका एक फायदा ये भी हुआ कि आपका जो कोड है वो रीयूज हो जाएगा, यानी जब आपने फंक्शन बनाया वो फंक्शन आप बार बार यूज कर सकते हो। तो ये था एग्जाम्पल जिसमें मैंने बात की आपसे फंक्शंस के बारे में। अगले एग्जाम्पल में मैं आपसे बात करूंगा पॉइंटर्स के बारे में, और उसी में एक टॉपिक रिलेट होगा इस एग्जाम्पल से जिसमें हम बात करेंगे कॉल बाय वैल्यू और कॉल बाय रेफरेंस की। तो ये जो एग्जाम्पल था ये था मेरा कॉल बाय वैल्यू का एग्जाम्पल, क्योंकि जो हम वैल्यू यहाँ पर पास कर रहे हैं ये ए कॉमा बी, इनकी एक्चुअल वैल्यू यहाँ पर चली जाती है। तो अगले लेसन में मिलेंगे, अगले चैप्टर में मैं आपसे बात करूंगा पॉइंटर्स के बारे में। Thank you.